Hello everyone, welcome back to StudyIQ channel. आज हम देखेंगे फंड्स ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है, गवर्नमेंट के क्या फंड हैं। जैसे आपका वॉलेट होता है, इसमें आप अपने पैसे डालते भी हो और यहीं से आप निकालते भी हो। Similarly fund of government, government का एक वॉलेट है जिसमें गवर्नमेंट अपने सारे जहाँ से इनका रेवेन्यू होता है, उस रिसीट होती है, उस पैसे को यहाँ पे डालते हैं और यहीं से खर्चे के लिए पैसे निकाले जाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ने Government of India को तीन तरह के फंड बनाने को बोला है, consolidated, contingency and public account. तीनों क्या फंड है और जो पैसा आ रहा है गवर्नमेंट के पास उसको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करा जाए कि वो कंसोलिडेटेड में जाएगा, कंटीजेंसी में जाएगा या public account में जाएगा। इसके साथ ही इन इस इन फंड से, या फिर ऐसे मान लो कि ये जो वॉलेट ऑफ गवर्नमेंट है इससे पैसा निकालने की परमिशन किसको है, कैसे इसमें से मनी निकलेगी एक्सपेंडिचर के लिए, इन सारी बातों के बारे में डिस्कस करेंगे। मेरा नाम संतोष है। अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो little underscore simple underscore Buddha पे सर्च करके आप मुझसे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। Now Government of India में कॉन्स्टिट्यूशन ने तीन फंड बनाने को बोला है, consolidated fund of India which is under article 266, contingency fund article 267, public account of India article 266 में सेकंड क्लोज है। तो ये तीन फंड है हमारे। सबसे पहले बात करते हैं consolidated fund of India के बारे में आर्टिकल 266 के अंडर। नाउ हमने जब money bill and finance bill पढ़ा था तो मनी बिल में स्पेसिफिकली ये बात बोली गई थी कि consolidated fund of India में जो भी पैसा आएगा या consolidated fund of India से जो भी पैसा निकाला जाएगा वो मनी बिल के अंडर आता है। तो इसमें कौन-कौन सा पैसा आता है? आर्टिकल 266(1 के अंदर ये स्पेसिफिकली बताया गया है कि जितना भी रेवेन्यू होता है आपका tax and non tax revenue, आपका पर्सनल इनकम टैक्स से रेवेन्यू आ रहा है, आप कॉर्पोरेट बिजनेसमैन से टैक्स ले रहे हो, आप कस्टम ड्यूटीज लगा रहे हो इंपोर्ट पे एक्सपोर्ट के, इसके साथ ही आपका नॉन टैक्स रेवेन्यू जैसे कि आपने कहीं पे लाइसेंस फ़ी लगाई है, आपने कहीं पे डिविडेंड लगाया है, पब्लिक सेक्टर से जो आपको प्रॉफिट हो रहा है, ये सारा आपका जितना भी रेवेन्यू रिसीट है ये सारा का सारा जाता है consolidated fund में। इसके साथ ही गवर्नमेंट ने जितने भी लोन लिए हैं, ट्रेजरी बिल से आपने किसी अपनी आरबीआई से बैंक लिया है, किसी दूसरे बैंक से लोन लिया है, आपने एक्सटर्नल अब्रॉड में किसी बैंक से लोन लिया है, वो सारे लोन का पैसा आपके consolidated fund of India में जाएगा। इसके साथ ही अगर सरकार ने खुद ने पहले कोई लोन दिया था स्टेट गवर्नमेंट को या किसी को भी, वो लोन का अगर पूरा चुका दिया गया है और वो पैसा अगर वापस आया है तो वो पैसा भी consolidated fund of India में जाएगा। तो consolidated fund fund of India में तीन तरह का पैसा जाता है, आपका tax and non tax revenue, जितना भी टैक्स एंड नॉन टैक्स से आ रहा है। इसके साथ ही अगर सरकार ने कोई भी कहीं से भी कुछ भी लोन लिया है तो उसका, या फिर अगर सरकार ने कभी भी किसी भी तरह का कोई लोन दिया था तो उसका अगर रीपेमेंट हुआ है तो वो सब, ये सब जाएगा consolidated fund of India में। तो इसमें दोनों तरह के आपके हो गए, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्स से जो पैसा आ रहा है, साथ ही में रिटर्निंग ऑफ लोन या गवर्नमेंट ने अगर लोन लिया है तो उसका। नाउ इस कंसोलिडेट, जैसे कि बजट में आपने मैंने हमने बात करी थी कि बजट के लिए जो भी एक्सपेंडिचर होता है, बजट के लिए जो खर्चा होता है वो हम कहाँ से निकालते हैं, consolidated fund of India से। तो उसके लिए क्या होता है, हमारा वोटिंग होता है। जैसे कि government finance bill, money bill present करेगी ताकि इसमें से पैसा निकालने की उनको परमिशन दी जाए। तो इसके लिए पार्लियामेंट्री अप्रूवल मस्ट है, बिना पार्लियामेंट के अप्रूवल के consolidated fund of India से पैसे नहीं निकाले जा सकते। जैसे यूनियन का एक consolidated fund होता है, सिमिलरली स्टेट्स का भी अपना अलग-अलग फंड होता है। और कंट्रोलर हमारा जो सीएजी है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ये इस फंड से, consolidated fund of India से जितना भी पैसा निकला उस पैसे की ऑडिटिंग होती है कि वो कहाँ पे गया। इसके साथ ही मनी बिल जो है आर्टिकल 110 में जो हम पढ़ चुके हैं, उसकी जो रिसीट एंड एक्सपेंडिचर होती है वो consolidated fund of India से आती है। और मनी बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए आपको प्रायर परमिशन चाहिए होती है प्रेसिडेंट की। तो ये पूरा consolidated fund of India है। बहुत सिंपल है, कॉम्प्लिकेटेड कुछ भी नहीं है। तीन चीज़ें ध्यान रखनी है, टैक्स, नॉन टैक्स रेवेन्यू, सरकार का लिया हुआ लोन और सरकार को वापस चुकाया गया लोन, सब कुछ जाता है consolidated fund of India में। सेकंड आता है हमारा contingency fund of India. जैसे कोई आपदा आ गई हो, फॉर एग्जांपल अभी कोविड के मामले में जो फंड निकाला गया वो contingency fund निकाला गया। अब एक बात सोचो कि जैसे एक इम्प्रेस्ड मनी होता है, ऑफिसेज में काम करते हैं तो इम्प्रेस्ड मनी होता है, इसको इम्प्रेस्ड अकाउंट क्या बोलते हैं कि ऑफिस में सडनली कोई खर्चा आ गया है, जैसे कि वेरी सडनली आपने कोई इवेंट ऑर्गेनाइज कर लिया है या वेरी सडनली आपके ऑफिस में बहुत ज़्यादा गेस्ट आ गए हैं, तो आपने पहले नहीं फाइल निकाली, पहले पूरा पैसा नहीं निकाला, तो हम एक इम्प्रेस्ड अकाउंट रखते हैं। उस इम्प्रेस्ड अकाउंट में कुछ पैसे रखे जाते हैं कि सडनली कुछ भी आया तो इम्प्रेस्ड में से पैसे निकाल के इस इवेंट को फुलफिल कर दो, फिर इस इम्प्रेस्ड अकाउंट को वापस रीफिल कर दिया जाएगा। तो ये होता है। तो contingency fund of India ना इम्प्रेस्ड टाइप का होता है, उसकी मनी स्पेसिफिक पर्पज के लिए होती है, इमरजेंसी के लिए। आर्टिकल 267 के अंडर इसका प्रोविजन दिया गया है। तो ये जो फंड है ये आप देखो 267(1 लगा हुआ है इसमें, ये ना, अम, ये contingency fund of India act 1950 enact करा गया था, तब इस फंड को बनाया गया था। जैसे कि consolidated fund को अप्रूव करवाने के लिए पार्लियामेंट की परमिशन चाहिए होती है। Contingency fund, आपदा का मतलब क्या हुआ कि सडन आ गई है, पार्लियामेंट का सेशन बुला के आप पूरा प्रोसेस करके इस फंड में से पैसे निकलवाने का टाइम नहीं है। आपदा है, सडनली पैसे चाहिए हमको, तो सडनली पैसे का जो पावर होता है वो प्रेसिडेंट के बिहाफ पे हमारे राष्ट्रपति के बिहाफ पे डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, इनके जो फाइनेंस सेक्रेटरी होते हैं इनके अंडर होता है। ठीक है, प्रेसिडेंट इनको कंट्रोल दे के रखता है। तो और यही एग्जीक्यूटिव एक्शन पे होता है कि एग्जीक्यूटिव एक्शन निकाल दिया, एक नोटिस निकाल दिया और उससे पैसे निकल जाते हैं। Contingency fund जो है ये सिर्फ आपदा के लिए, इमरजेंसी हो गई है, कोविड में अभी कुछ था नहीं, इमरजेंसी हो गई, कहीं पे साइक्लोन आ गया, सडनली हिट कर गया, पैसे नहीं है, वो पैसे निकाल के दे दिए। तो पहले ये पचास करोड़ का था, फिर इसको बढ़ा के दो हज़ार, दो हज़ार पाँच के अंदर इसे पाँच सौ करोड़ का कर दिया गया है। अच्छा, अब बात होती है कि अच्छा Contingency Fund में पैसे कहाँ से आए? तो Contingency Fund में पैसे consolidated fund से ही आते हैं। मान लो कि आपने अभी एक साइक्लोन आया, इसको ध्यान से समझना, let me just explain it to you. Cyclone आया, साइक्लोन के अंदर आपको पचा-, पाँच सौ करोड़ में से आपने पचास करोड़ निकाल लिया, आपने बोला पचास करोड़ चाहिए मुझे रिलीफ के लिए। अब हमारा फंड कितना हो गया, चार सौ पचास करोड़ का। तो ये चार सौ पचास करोड़ में जो पचास करोड़ हमने निकाले हैं, ये हम consolidated fund of india से वापस लेके इसमें रिफिल कर देंगे और इसको पूरा पाँच सौ करोड़ बना देंगे। तो जब आप वापस क्या कर रहे हो, consolidated fund of india से निकाल रहे हो, तो इसके लिए आपको चाहिए पार्लियामेंट्री अप्रूवल। तो ये ना एक ऐसे मानो कि सिक्योरिटी है कि मान लो आपने पचास करोड़ निकाल लिए बिना किसी काम के, ऐसे ही किए, अच्छा मुझे तो इमरजेंसी नहीं थी, ऐसे किसी स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए थे, तो आपको पार्लियामेंट को आंसर करना पड़ेगा कि क्यों निकाले, कंटीजेंसी नहीं थी, आपदा नहीं थी, तो ये पचास करोड़ क्यों निकाले गए। फिर यहाँ पे गवर्नमेंट पे क्वेश्चन मार्क आता है, गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी पे क्वेश्चन मार्क आता है। तो ये पार्लियामेंट के थ्रू, हालांकि Contingency Fund को पार्लियामेंट्री अप्रूवल नहीं चाहिए, लेकिन इसको फिल करने के लिए, इसमें वापस पैसे डालने के लिए पार्लियामेंट का अप्रूवल चाहिए और यहीं पे गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी आती है कि इस पैसे को ठीक से खर्च करा जाए। ओके, अच्छा, स्टेट के अंदर भी सिमिलरली स्टेट का अपना अकाउंट होता है और स्टेट अपना अकाउंट में कितना क्वांटम रखेंगे, कितने पैसे रखेंगे, ये टोटली स्टेट लेजिस्लेचर पे डिपेंड करता है। थर्ड है हमारा public account of india, जो आर्टिकल टू सिक्सटी सिक्स टू के अंदर दिया गया है, दो सौ छियासठ दो में। Public account नाम से समझो, पब्लिक का अकाउंट है गवर्नमेंट के पास, मतलब गवर्नमेंट अपने सिटीजन से, पब्लिक से जितना भी पैसा लेती है, आपने कोई सेविंग अकाउंट खुलवाया है या कोई, अ, ई पी एफ है, पी पी एफ है या कोई इंश्योरेंस है, ये सारा जो पैसा है आप क्या करते हो, जैसे कि पोस्टल इंश्योरेंस है, पोस्टल इंश्योरेंस में आप क्या करते हो, या कोई नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट है, तो इसमें क्या करा आपने पैसे दिए, वो एक पेपर ले लिया, सेविंग सर्टिफिकेट हो गया आपके पास, या आपने पोस्टल इंश्योरेंस ले लिया। अब वो जो पैसा आपने जमा करा है ये आपका पैसा है, जिस दिन आपको चाहिए होगा सरकार को आपको देना पड़ेगा। मान लो आपको कल चाहिए तो आपको उसके लिए पूरी पार्लियामेंट्री अप्रूवल नहीं चाहिए होगा, पूरा पार्लियामेंट बिठा के आपके पैसे को वापस देने के लिए एक डिसीजन नहीं लिया जाएगा। तो ये एक ऐसा फंड है जो पब्लिक के बिहाफ पे गवर्नमेंट रखती है।
आपने पैसा सबमिट करा, गवर्नमेंट के पास वो पैसा पड़ा है, वो जाएगा public account of india में। तो ये ऐसा इंड-, ऐसा फंड है जिसमें other than consolidated fund, consolidated में कहाँ से आया, रेवेन्यू या फिर आपने कोई भी बोरो करा या बोरो उतारा तो उससे उधार लिया या उधार उत-, उतरा उससे। लेकिन इसके अलावा जो भी पैसा आता है, जैसे कि डिफरेंट मिनिस्ट्रीज़ की सेविंग अकाउंट्स होते हैं, जैसे कि सुकन्या समृद्धि योजना है, इसमें आपने पैसा डाला सेविंग के लिए, तो ये गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू नॉन रेवेन्यू नहीं है। This is your saving you have given to government for a particular time कि जब आपको ज़रूरत होगी सरकार आपको वापस देगी। इसी तरह नेशनल स्मॉल सेविंग फंड हो गया, डिफेंस फंड हो गया, नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड हो गया, calamity and contingency fund, provident fund, postal insurance, ये सारे ऐसे अकाउंट हैं जो हम एज ए पब्लिक सरकार के साथ खुलवाते हैं, सरकार के पास अपना पैसा सेव करके रखते हैं और जब ज़रूरत हुई सरकार हमको देगी और ये पैसा जाता है public account of india में। क्योंकि इसमें किसी तरह के पार्लियामेंट की ज़रूरत नहीं होती है, तो किसी भी तरह के एग्जीक्यूटिव एक्शन के साथ इससे पैसा निकाला जा सकता है। जनरली ये बैंकिंग ट्रांजेक्शन होता है, तो इसमें क्या होता है कि पब्लिक सरकार को अपना बैंक बना लेती है। जैसे आप बैंक में जाते हो, सेविंग करते हो, फिर आपको जब चाहिए तो आप गए बैंक में अपना पैसा निकलवा लिया। सिमिलरली इसमें भी आप सरकार को ऐसे बैंक मानते हो, हर स्टेट का एक सिमिलर होता है। और इसके अंदर public account of india में भी जितना एक्सपेंडिचर करा जाता है वो सारा सीएजी हमारी ऑडिट करती है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट फंड्स हैं हमारे, consolidated, contingency and public account. तीनों में अलग-अलग तरह का फंड पैसा आता है और इनके अप्रूवल का अलग डिसीजन होता है। So this is about this. काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी सारा कभी-कभी कन्फ्यूजन भी रहता है कि कितना पैसा है, कहाँ से आता है। Prelims के लिए काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। आप इस वीडियो का पीडीएफ मेरे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। This is it here. I will see you guys in the next. Till then be happy. जय हिंद।